दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपसे इस वीडियो में बात करने चला हूं haryana की राजनीति को लेकर, क्योंकि राजनीति एक मुद्दा है और आज तो राजनीति ही मुद्दा है। जब चुनाव का माहौल है तो चुनाव के माहौल में राजनीति ही मुद्दा रहा करती है। दोस्तों, haryana के अंदर जो haryana के खासकर सियासी घटनाओं में, सियासी घटनाक्रम में रुचि रखते हैं, उन सब के लिए सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा ये है कि haryana की जो 10 लोकसभा सीटें हैं उन पर क्या हो रहा है, haryana की 10 लोकसभा सीटों का सियासी समीकरण क्या है, haryana की 10 लोकसभा सीटों पर कौन सी पार्टी ऊपर है, कौन सी नीचे है, haryana की 10 लोकसभा सीटें जिन पे कि भारतीय जनता पार्टी अपने सारे प्रत्याशी घोषित कर चुकी है, 10 के 10। इंडिया गठबंधन जिसके तहत कुरुक्षेत्र की लोकसभा सीट से आम आदमी पार्टी सुशील गुप्ता को अपना प्रत्याशी बना चुकी है। इंडियन नेशनल लोकदल भी कह चुकी है कि अभय चौटाला कुरुक्षेत्र से और संभवतः सुनैना चौटाला हिसार से चुनाव लड़ने जा रही हैं। बहुजन समाज पार्टी भी एक दो प्रत्याशी तय कर चुकी है, फरीदाबाद से किशन ठाकुर का नाम चल रहा है। जननायक जनता पार्टी अपनी ऊहापोह में फंसी हुई है कि प्रत्याशी कौन होंगे कौन नहीं होंगे, उनकी चर्चा बाद में हो, लेकिन मुख्य निगाह यह है कि कांग्रेस के कैंडिडेट कौन होंगे, 9 सीटों पर कांग्रेस किनको प्रत्याशी उतारेगी और उसके बाद में haryana की 10 लोकसभा सीटों का सियासी समीकरण कैसा बैठेगा, कौन सी पार्टी जीत सकती है, कौन सी पार्टी हारेगी, कौन ऊपर रहेगा कौन नीचे रहेगा। आपसे चर्चा करता चलूं कि जिन लोकसभा सीटों पर हालांकि आज तमाम सियासत के अंदर तमाम चर्चाएं हैं, जहां एक तरफ तमाम दरबारी मीडिया और भारतीय जनता पार्टी के लोग, भारतीय जनता पार्टी के नेता, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता 400 पार के नारे के साथ मैदान में हैं। जितनी जोर से, जितनी बुलंदी के साथ भाजपा के नेता और कार्यकर्ता कह रहे हैं, जितनी जोर से प्रधानमंत्री कहते हैं कि 4 जून को 400 पार, उनसे कहीं ज़्यादा बुलंदी से दरबारी मीडिया कहने को पहले तैयार बैठा हुआ है कि अब की बार 400 पार। लेकिन धरातल पर अगर आप सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर देख लें, सोशल मीडिया के कुछ चैनल्स को देख लें, सोशल मीडिया पर जो एंकर आते हैं उनको देख लें, तो उनको देखने के बाद में और आपको दरबारी मीडिया के चैनल देखने के बाद में दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखाई देता है। जहां दरबारी मीडिया तो 400 पार से सवा चार सौ, साढ़े चार सौ, पौने पाँच सौ हो सकता है वो 543 से भी आगे चले जाएं, तो दूसरी तरफ सोशल मीडिया के अंदर बात चलती है तो वहां आता है कि कहीं 272 के लाले पड़े हुए हैं। जनता खुद अपना मंथन करेगी, जनता खुद देखती है, जो जागरूक लोग हैं वो खुद देखते हैं कि आखिर कौन कितना ठीक है, कहाँ क्या हो सकता है।
लेकिन हम haryana की अगर बात करें तो haryana को लेकर haryana की राजनीति में रुचि रखने वालों को और फिर उसके बाद में देश की राजनीति में रुचि रखने वालों के लिए ये ज़रूर क्यूरियोसिटी बनी हुई है कि आखिर haryana की 10 लोकसभा सीटों पर क्या हो सकता है। haryana की 10 लोकसभा सीटें जिनमें कि 2014 के चुनाव में जब मोदी के नेतृत्व में पहला चुनाव हुआ, उस चुनाव के अंदर जिसमें कि एक ही मुद्दा था कि अब की बार मोदी सरकार, तमाम मुद्दे गौण थे। इंडिया अगेंस्ट करप्शन हो, अरविंद केजरीवाल हो, अन्ना हजारे हो, तमाम जो आंदोलन हुए थे उनके बाद जो लहर बनी थी वो सारी लहर कन्वर्ट हो गई थी, डाइवर्ट हो गई थी मोदी की तरफ। मोदी जी को अपना प्रधानमंत्री का फेस घोषित कर दिया था भारतीय जनता पार्टी ने और भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला था उस चुनाव के अंदर 2014 में। 2014 के चुनाव में जब पूरे देश में बहुमत मिला था तो haryana के अंदर BJP और haryana जनहित कांग्रेस का गठबंधन था। 10 सीटें haryana के अंदर लोकसभा की हैं, 8 सीटों पर BJP लड़ी थी और 2 पर haryana जनहित कांग्रेस लड़ी थी। haryana जनहित कांग्रेस हिसार और सिरसा 2 सीटें लड़ी, दोनों हार गई थी। और भारतीय जनता पार्टी जो 8 सीटों पर लड़ी थी उनमें से 8 में से 7 सीटें BJP जीत गई थी, एक रोहतक की सीट BJP हार गई थी 2014 के चुनाव में। 2019 के चुनाव में फिर एक बार मोदी सरकार के नारे के साथ थी, लेकिन वो नारा गौण था। उस समय Pulwama, surgical strike, air strike, Uri, ये सब कुछ चर्चाओं में था। मुद्दा पुलवामा था, मुद्दा सही शहीदों की शहादत थी, सैनिकों की शहादत थी उस चुनाव के अंदर। आपको ध्यान होगा कि उस चुनाव के अंदर अंदर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि क्या आपका पहला वोट देश के शहीदों के नाम नहीं हो सकता। और जब जवानों की, सैनिकों की, शहीदों की बात आ जाती है तो फिर पूरा देश, हर व्यक्ति एक रौ में बहता है। और पूरा देश 2019 के चुनाव में एक रौ में बह गया और उस चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी को 303 सीटें मिली खुद अपने दम पर। और इसके साथ haryana की 10 की 10 लोकसभा सीटें BJP अपने बूते चुनाव में जीत गई। अब 2024 है, 2024 के अंदर अभी तक अगर आप देखें तो एक तरफ जहां BJP की तरफ से जो मुद्दा है वो है धारा 370, BJP की तरफ से मुद्दा है राम मंदिर, BJP की तरफ से मुद्दा है सीएए, BJP की तरफ से मुद्दा है एनआरसी। प्रधानमंत्री बोले, गृह मंत्री बोले, देश के BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष बोले, haryana का मुख्यमंत्री बोले, haryana के पूर्व मुख्यमंत्री बोले, यूपी के योगी बोले, असम के हिमंत बिस्वा शर्मा बोले, बात सिर्फ एक होती है कि राम लल्ला का मंदिर बन गया और अब की बार राम लल्ला अपना हैप्पी बर्थडे बनाएंगे अपने मंदिर में। ये तो BJP के मुद्दे हैं। और जो विपक्ष मुद्दे उठा रहा है, विपक्ष मुद्दे उठाने की तरफ से BJP के जो ये मुद्दे हैं पूरे देश में यही हैं।
कहीं कहीं जाकर के बदल जाते हैं, कहीं कहीं प्रधानमंत्री मोदी भ्रष्टाचार की बात और साथ जोड़ते हैं, लेकिन असम में भ्रष्टाचार की बात नहीं होती, महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार की बात नहीं होती, बिहार में भ्रष्टाचार की बात कम होती है। पर दूसरी तरफ अगर आ जाएं आप तो विपक्ष जो मुद्दे उठा रहा है वो है महंगाई, जनता के मुद्दे भी हैं ये। विपक्ष तो खैर अगर आप कहें तो विपक्ष की तो कोई भूमिका ही नहीं रही। विपक्ष के तौर पर आप दोस्तों माने तो तीन चीज हुआ करती हैं, एक तो विपक्षी पॉलिटिकल पार्टीज, एक मीडिया और एक स्वायत्त एजेंसियां। इस समय आप मान लें तो विपक्ष तो कहीं है नहीं, अगर मीडिया है तो मीडिया कहीं है नहीं, अगर जो स्वायत्त एजेंसियां हैं, चाहे वो चुनाव आयोग हो, सीबीआई हो, ईडी हो, इनकम टैक्स हो और तमाम जो एजेंसीज होती हैं, इन पर जो आरोप लग रहे हैं उनको आप खुद देख सकते हैं, उनके लिए ज़्यादा बात करने की कोई मुझे लगता नहीं कि ज़रूरत है। बात आ जाते हैं आपके साथ कि जो मुद्दे हैं जनता के, वो जनता के मुद्दे हैं महंगाई, जनता के मुद्दे हैं बेरोजगारी, जनता के मुद्दे हैं आर्थिक असमानता, जनता के मुद्दे हैं आरक्षण वाले मुद्दे को लेकर क्या होगा, जनता के तमाम मुद्दे हैं जनता से जुड़े हुए हैं। और अगर आपको मैं बता दूं कि ये चुनाव ऐसा है क्योंकि तमाम रैलियां तो हो रही हैं, लेकिन जिस प्रकार जनता खामोश है, जनता का कुछ दिखाई नहीं दे रहा, जनता की तरफ से ज़्यादा सुगबुगाहट है नहीं। अगर आप रैलियों की बात करें तो रैलियों के अंदर तो पॉलिटिकल पार्टीज के जो लोग होते हैं वो खुद बसों में भर के लोग ले जाते हैं। रैली किस प्रकार सफल कराई जाती है, आप किसी रैली विशेषज्ञ को बुला करके बात कर लीजिए, वो आपको बता देगा। रैली के अंदर अगर आप भीड़ को आप मायना मान लें अगर राजनीति की सफलता का, तो फिर आप कभी सोच नहीं सकते, क्योंकि haryana से तो कभी चौधरी देवीलाल का परिवार जाता ही ना, उनको तो राजनीतिक रैली करने की महारत है, लेकिन आप देखें आज वो परिवार किस स्थिति तक पहुंच गया। तो अगर रैली की बात करें तो रैली के अंदर मैं आपसे फिर वही बात दोहरा रहा हूं कि रैलियों के अंदर तो अपने तमाम लोग ले जाए जाते हैं, बसों के अंदर बिठा करके, कारों के अंदर बिठा करके, तमाम प्रकार के लालच लोभन प्रलोभन दे करके, खाने के पैकेट, पैसे, ये वो सब चलता है रैली के नाम पर। और रैली के अंदर पार्टियों के कार्यकर्ता ही होते हैं, रैली के अंदर आम जनता नहीं हुआ करती। और जो आम जनता होती है उसके लिए आप सब लोग भी जानते हैं, उसके लिए ज़्यादा कहना क्या कि रैली के अंदर लोग किस प्रकार जाते हैं। तो अगर बात कर लें कि haryana का सियासी माहौल, हम मुद्दे से भटक गए, आगे चले गए थे, वापस haryana पर आते हैं कि haryana का सियासी माहौल क्या है। भारतीय जनता पार्टी के 10 प्रत्याशी घोषित किए जा चुके हैं। मैंने कल अपने एक वीडियो में कहा था कि कुरुक्षेत्र के प्रत्याशी नवीन जिंदल, BJP के कैंडिडेट, जब से घोषणा हुई है केवल एक दिन गए थे, उसके बाद गए नहीं। BJP के कैंडिडेट करनाल से हैं मनोहर लाल जी। मनोहर लाल जी करनाल के अलावा पूरे haryana के अंदर घूम रहे हैं, फरीदाबाद, गुरुग्राम, हिसार, अंबाला, सिरसा, आज भी वो सिरसा में हैं।
अगर तीसरी लोकसभा सीट कहें राव इंद्रजीत, तो राव इंद्रजीत जरूर सक्रिय दिखाई देते हैं आपको गुरुग्राम लोकसभा सीट पर। चौथी सीट फरीदाबाद की कहें तो कृष्णपाल गुर्जर खासे सक्रिय हैं, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े गांवों में अपनी सभाएं कर रहे हैं। अगर उसके बाद चलें आप भिवानी महेंद्रगढ़ सीट, तो भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से चौधरी धर्मवीर थोड़ा बहुत अपना प्रचार कर रहे हैं, लेकिन उनको विरोध का जो छुपा हुआ विरोध है उसका सामना करना पड़ रहा है अभी। अगर अगली लोकसभा सीट की बात करें अंबाला, तो बंतो कटारिया जी भी अपने प्रचार में लग तो रही हैं, लेकिन उनको भी थोड़ा बहुत विरोध का सामना करना पड़ रहा है, ज़्यादा भी नहीं कहेंगे वहाँ के लिए। अगर सिरसा की बात करें तो बाबू अशोक तंवर जहाँ भी जा रहे हैं विरोध का सामना करना पड़ रहा है, काले झंडे, नारेबाजी, विरोध, गाड़ी रोकना, ये सब चल रहा है। अगर बात कर लें हिसार की, तो हिसार के कैंडिडेट रंजीत चौटाला जी को लोग उल्टे पैर लौटा रहे हैं ज़्यादातर सभाओं में। कल उकलाना की सभा की मैं कुछ फुटेज देख रहा था, जहां पे कि नायब सिंह सैनी haryana के मुख्यमंत्री गए हुए थे उनके चुनाव प्रचार करने के लिए रंजीत चौटाला के लिए। वहां खाली कुर्सियां और तमाम प्रकार का जो दिख रहा था वो बताने के लिए काफ़ी था कि हिसार का माहौल क्या है। अगर आपसे मैं सोनीपत की बात करूं तो सोनीपत लोकसभा सीट पर मोहनलाल बड़ौली जी को टिकट मिल चुका है, लेकिन जगह-जगह विरोध, जगह-जगह नारेबाजी, जगह-जगह वापस जाओ, गो बैक के नारे, इनसे उनको सामना हो रहा है। ये स्थिति तो तब है जब अभी सामने कैंडिडेट नहीं आए, मैदान खाली पड़ा हुआ है बिल्कुल, क्योंकि जिन लोगों को कांग्रेस का कैंडिडेट होना है वो लोग जब तक उनकी टिकट तय नहीं हो रही, क्योंकि राजनीति के अंदर टिकट की टिकाटिक सबसे बड़ी होती है, जब तक टिकट घोषणा ना हो तब तक नेता प्रचार में उतरते नहीं आसानी से। और आज समय वो आ चुका है कि जिस नेता को टिकट मिलता है शुरुआत वही करता है। अब अगर बात कर लें तो स्थिति क्या हो सकती है, आपको जो लोकसभा सीटें मैंने बताई कि सोनीपत उसके अंदर, भिवानी उसके अंदर, उसके अंदर रोहतक लोकसभा सीट आपको बतानी भूल गया, अरविंद शर्मा जहां भी जा रहे हैं लोग पूछ रहे हैं कि पाँच साल तक कहाँ थे, गो बैक के नारे लग रहे हैं, काले झंडे तमाम हो रहा है। तो जो लोकसभा सीटें हैं जिन पर कि अभी से इतना विरोध है, उनमें सिरसा, उनमें हिसार, उनमें रोहतक, उनमें सोनीपत और उनमें आप थोड़ा सा भिवानी को भी गिन लें, तो इन पांच सीटों पर स्थिति तो ये है कि विपक्ष के कैंडिडेट अभी तक आए नहीं और स्थिति ये है। अब अगर बात आपसे कुरुक्षेत्र की करूं तो कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट के कैंडिडेट नवीन जिंदल जब बीच में जाएंगे जनता के, तो जनता उनके साथ क्या बात करेगी, कैसा होगा, ये भी तब पता चलेगा। आप अगर सेफर सीटों में मान लें भारतीय जनता पार्टी के लिए कि जहां पर अभी कोई दिक्कत नहीं लग रही, वो फरीदाबाद, वो गुरुग्राम, वो करनाल और वो अंबाला, इन चार लोकसभा सीटों पर तो BJP सेफ जोन में दिखाई दे रही है। बाकी जगह की जो स्थिति है वहाँ के हालात ये हैं कि कैंडिडेट अभी दूसरी पार्टी के सामने आ रहे नहीं, BJP के योद्धाओं को, लड़ाकों को खुद जनता ही उनको वापस भेज रही है, जनता से लड़ाई चल रही है। अब आपसे बात कर लूं कि कैंडिडेट कौन हो सकते हैं और तब क्या हो सकता है। रोहतक से कैंडिडेट आप दीपेंद्र हुड्डा को फाइनल मान लें कि लगभग फाइनल हैं। राजनीतिक विश्लेषक ये कह रहे हैं कि रोहतक सीट में कांग्रेस को कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिरसा सीट पर विश्लेषक बता रहे हैं, जो सूत्र बता रहे हैं वो तय कैंडिडेट है कुमारी सैलजा। कुमारी सैलजा के होने की स्थिति में बहुत सारे लोगों से हमारी बात भी होती है, लोग कहते हैं कि सिरसा में अगर सैलजा आई तो अशोक तंवर जी के लिए बड़ी दिक्कत हो जाएगी, डिब्बा गोल। हिसार की बात करें तो हिसार के लिए अभी कैंडिडेट कोई तय नहीं है। कहीं बृजेंद्र सिंह जी का नाम आता है तो कहीं चंद्रमोहन का नाम भी आ रहा है, कहीं चंद्रप्रकाश का नाम भी आ रहा है। कैंडिडेट कोई भी हो, लेकिन जब जनता में इतना विरोध शुरू हो गया है तो फिर कैंडिडेट आने के बाद क्या होगा, ये भविष्य गर्भ में है, अगला फैसला होगा। अगर भिवानी महेंद्रगढ़ की बात करें तो कांग्रेस की तरफ से दो नामों में से आप एक तय मान लीजिए, राव दान सिंह या श्रुति चौधरी। अगर राव दान सिंह हुए तो धर्मवीर सिंह दिक्कत अहीरवाल में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, अगर श्रुति चौधरी हुई तो फिर जाटलैंड में बढ़ जाएगी, भिवानी और चरखी दादरी ज़िले में। इन दोनों हालात में मानकर चलें तो परेशानी तो बढ़नी है वहाँ पर भी। सोनीपत कांग्रेस का कैंडिडेट कौन होगा अभी कुछ तय नहीं, कहीं दहिया जी का नाम आता है, कहीं पवार जी का नाम आता है, कहीं सतपाल ब्रह्मचारी जी का नाम आता है, तमाम नाम चल रहे हैं, लेकिन अभी तय कुछ नहीं। लेकिन बिना कैंडिडेट आए ही बड़ौली साहब को दिक्कत हो रही है, तो वहाँ कैंडिडेट आने के बाद मान लीजिए कि और ज़्यादा चुनौती बढ़ जाएंगी। फरीदाबाद, गुरुग्राम, करनाल और अम्बाला की हम ज़्यादा बात अभी करेंगे नहीं। वैसे फरीदाबाद के लिए भी आप माने अभी कैंडिडेट तय नहीं है। महेंद्र प्रताप सिंह और कृष्णपाल गुर्जर दो नाम चल रहे हैं। अगर फरीदाबाद के सिटी, जो फरीदाबाद जिला है, वहाँ लोगों से पूछे तो कहते हैं महेंद्र प्रताप जी होंगे तो बड़ा सख्त मुकाबला होगा। और अगर पलवल ज़िले की तरफ चले जाएं, जो रूरल एरिया है फरीदाबाद के अंदर भी और पलवल में, तो वहाँ कहते हैं कृष्णपाल हुए, करण सिंह दलाल आए तो फिर बड़ा मुकाबला होगा। गुरुग्राम में कैंडिडेट कौन होगा ये भी पता नहीं अभी, लेकिन गुरुग्राम की, फरीदाबाद की और अंबाला की और करनाल की ये सीटें मैंने आपसे कहा है कि ये सेफर जोन में जा रही हैं। अब करनाल के लिए भी लेकर के अगर कहें तो करनाल के लोगों से मेरी काफ़ी बात हुई, वहाँ कहते हैं अगर वीरेंद्र मराठा आ गए तो फिर कांग्रेस के लिए, हालांकि वीरेंद्र मराठा एनसीपी में है, इंडिया गठबंधन के तहत शरद पवार जी की पार्टी है, अभी कुछ तय तो नहीं है कि वो क्या आ सकते हैं, उनको टिकट मिल सकता है या नहीं, लेकिन मराठा वीरेंद्र के नाम पर ज़रूर मैं आपको बता दूं कि मराठा वीरेंद्र के नाम पर लोग कहते हैं कि वहाँ पर मनोहर लाल जी के लिए मुकाबला संघर्ष वाला हो जाएगा, सशक्त मुकाबला हो जाएगा।
तो haryana की 10 लोकसभा सीटों पर स्थिति क्या होगी? हमने आपको बताया कि ऐसा लगता है कि 6 सीटें बड़े मुकाबले में रहेंगी और 4 सीटें ऐसी हैं कि जहां BJP सेफर जोन में है, यानी कि फरीदाबाद, गुरुग्राम, अंबाला और करनाल, ये 4 लोकसभा सीटें हैं जो सेफर जोन में हैं। रोहतक, भिवानी, सिरसा, हिसार, कुरुक्षेत्र और सोनीपत, ये 6 लोकसभा सीटें हैं ऐसी हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति फंसी हुई है। आपको क्या लगता है, जो हम आपको बता रहे हैं, क्या कुछ ऐसे समीकरण हैं? आपको क्या लगता है कि कौन से कैंडिडेट कौन सी लोकसभा पर हो सकते हैं? क्योंकि आप हमारे सुधी दर्शक हैं, अपनी राय जरूर देते हैं, तो कौन से कैंडिडेट ऐसे हो सकते हैं कांग्रेस पार्टी के जो चुनौती देंगे भारतीय जनता पार्टी के लिए, चुनौती बन सकते हैं? और आपको क्या लगता है कि क्या अब की बार haryana में BJP 10 का दम दिखाएगी और या फिर सीटें घटेंगी? कमेंट्स बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें और इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।